I hope you are doing good, I hope you are doing nice, let's begin the session शुरू करें, शुरू करते हैं, आरभ करते हैं session का अच्छा एक बात बहुत important है, कल जो हम पढ़ रहे थे न सब याद रखो important है, बहुत काम की चीज़े series और sequence के बारे पढ़ रहे थे, AP को हमने start कर दिया था तो आज हम उसके इंतिकाम की तरफ आगे बढ़ेंगे, मज़ा आएगा, so stay till the end of the session if you want to do some good amount of questions, some nice questions, some nice concepts उसके फिर मुझें जिंदिगी के मज़े लूटो और क्या, like कर दो, share कर दो, subscribe कर दो, बहुत कम टाइम में बहुत अच्छे questions ट्राइ कर लेंगे, बहुत अच्छे tricks भी सीख लेंगे, और मैं कहूंगा आपको मज़ा भी आ जाएगा, चले, शुरू करते हैं, देखो यार, बहुत important चीज़ यह है कि आपके जो batches है, कुछ, वो, कुछ तो 3rd January और 17th January को start होएंगे, 3rd को start को चुके हैं, for CBSE 9, इसमें आपका complete term 2 का syllabus लिया जाएगा, जो 10th के बच्चे हैं, उनके लिए 27 December से अलरड़ी चल चुका है, जिसमें एक अफ़ते हो चुके हैं, और 10th January, और जो बच्चे, JAE या फिर NEED की preparation जल्दी start करना चाहते हैं, basically JAE की preparation, टोन के लिए भी कुछ बहुत बढ़िया से चीज़ें, description box में उसका link है, register for any of the dates in the exam, जो भी आपको exam देना हो, जिस date को भी आपको देना हो, और यह basically किस चीज़ के लिए हो रहा है, यह दृष्टी, prodigy badge के लिए हो रहा है, for 2024 students जो 2024 में advance अपियर करने वाले हैं, main advance उनके लिए, तो अच्छी चीज़े, go for it, अच्छी कुछ चीज़े और पढ़ी हुई है, उसको revise तरके सीधे questions के उपर jump करेंगे, आज एक extra चीज़ बढ़ रहे हैं, कि Nth term कैसे निकालते हैं, किसी भी AP का, अगर आपको first term पता हो, अगर आपको ये पता हो कि उस AP का common difference क्या है, तो how to find the Nth term of that particular AP, concept simple है, start करते हैं, ध्यान से समझोंगे, चीज़े बड़ी simple हो जाएंगे, उस तो होता है, चलो, तुब देखते हैं क्या करने में होता, हाँ, ठीक है, कुछ करना नहीं होता, basically, आपको पता है कि जो हमारा first term होने वाला है, मैं इस तो, मैं तरफ, इसा क्यों हो रहा है, जो first term होता है, वो होता है A, next term होता है A plus common difference D, next term होगा A plus common difference D के साथ एक और D तो 2D, फिर अकलर term होगा A plus 3D, so on, so on, so on, आप देखो हर बार आप D को आड़ कर रहे हो, D को आड़ कर रहे हो, D को आड़ कर रहे हो, first term में D नहीं है, second term में 1D है, third term में 2D है, fourth term में 3D है, so on में आ रहा है, मतलब अगर मुझे 20th term निकालना है, तो A तो रहेगा, लेकिन 20 से A कम 19D रहेंगे, कैसे पता, अरे सर, pattern देखो न, ये पहला term में जिसमें D है यह नहीं, दूसरे term में 1D है, सर, third term में 2Ds are there, सर, fourth term में 3Ds, सर, मतलब समझ में आगा, सर, pattern कुछ ऐसा बन रहे है, तो मतलब अगर मुझे सर, 100th term निकालना है, तो कैसे लिखेंगे, A plus 99D, तो सर, अगर हमें rth term निकालना है, तो a plus, अब क्या करें सर, r तो हमको पता नहीं, लेकिन सर, r से A कम तो होना चाहिए, तो सर, r minus 1 लिख देते हैं, सर, कोई दिक्कत नहीं, सर, d लिख देते हैं, बस, तो nth term of arithmetic progression will be given by a plus n minus 1 whole d, where a is the first term, n is basically which term you are wanting to find, and d is the common difference, so let's move ahead with this, ठीक है, यह formula आप इसको याद रखो, बहुत काम की ठीज़ है, ध्यान रखोगे, तो मज़ा आएगा, मज़ा आएगा, तो समझ आएगा, समझ आएगा, तो questions और अच्छे से बनेंगे, पहला question शुरू करते हैं, एक बात मुझे याद आती है, जब मैं एक question देखता हूँ तो, आपको show करना है कि पहली बात हो, यह sequence AP में है, बड़ा simple है, difference निकालो कितना आ रहा है, 12-9, 3, 15-12, 3, 18-15, 3, common difference, same है, मतलब differences common है, तो common difference है, तो common difference same है, AP में है, अच्छा तब तक live chat में answer बतागो, मतलब मैं wait करने को त्यार में, अब सवाल उठता है कि, सर, 16th term कैसे निकाले, आपको first term पता है, क्या formula पहले जबते है, किसी भी AP का Nth term निकालने के लिए, formula होता है, A plus N minus 1 multiplied by D, हमें A की requirement है, D की requirement है, और N तो हमें पता है, N 16th term निकालना है, A 16 will be A plus 16 minus 1, 15 D, सर, A क्या है, first term सर 9 है, सर, common difference क्या है, सर, वो तो 3 है, सर, कहां ये रहा, ये रहा, ये रहा, सर, रखते हैं न, A की value सर 9 है, और ये 15 है, common difference 3 है, तो सर, ये 9 plus 45 हो गया, सर, ये तो हमारा 54 हो गया, सर, ऐसे कैसे करते हैं आप, ये तो सर, सही हो गया हमारा answer, सर, अभी कॉर question कर लेते हैं, अब Nth term निकालना है, तो बड़ा simple है, पता है, बहुत ही simple है, Nth term निकालना है, general term निकालना है, Nth term, तो कुछ नहीं, ये पता है आपको 9, common difference पता है न, N-1 लिख दो यहां पे, common difference है 3, थोड़ा open कर दो उसको, 9 plus 3 times of N, तो 3N minus 3, तो ये होंगे आपका 3N, 9 minus 3 बच्चो, plus 6 होता है, तो अगर आपको इस AP का, Nth term निकालना है, तो आप एक general, इस particular AP के लिए बोल रहा हूं, वैसे, किसी भी AP के लिए general term होता है, A plus N minus 1 times of, हो गया, next question, आज़ो, चाबो, which term of arithmetic progression, will be 130, कौन कराता है, इस equation आज़कर, क्यों कराता है, कराते हैं ऐसे question आज़कर, बता नहीं, डिखते हैं, तो which term of arithmetic progression, will be 130 more than its 31st term, तो पहले तो 31st term निकाले, चुपचाब, 31st term निकाला, A plus 30 times of D, A हमका मिल गया, 5, D हमका मिल गया, 15 minus 5, 10, चेक मत करूँ कि AP में है, क्योंकि already given है कि AP में है, common difference, same होगा, पहले 31st term निकाल लो, ये है तुमारा A, मतलब 5, plus 30 times of 10, 31st term हमारा निकल काएगा, 305, ठीक है, एक ऐसा term है, question बोल रहा है, कौन सा ऐसा term है AP का, जो 31st term से 130 जादा हो, ठीक है, तो कौन सा ऐसा term है, which will be, 31st term से, 31st term plus 130 होगा, 31st term कितना है, 305, और ये कितना है, 130, उसे जादा होगा न, और वो कौन सा term है, हमें नहीं पता, हम उसके लिए formula पता, पहले इसको निकाल लेते ही आया, कुछ 435, और Nth term का formula क्या होता है, A plus N minus 1 times of common difference, ये क्या है, 5, N minus 1 जो भी है, फरक नहीं पता है, D हमको पता है, वो है हमारा 10, that is equal to 435, इसको करने के बहुत तरीके हो सकते हैं, कोई बच्चा ऐसा भी कर सकता है, कि direct 5 को इधर ला दे, तो यहाँ पर बचेगा, N minus 1 multiplied by 10, 5 उदर गया, तो यहाँ सिर्फ 430 बचेगा, 10 और 10 को direct cancel गया, तो पता चला, N minus 1 is equal to 43 बचा, N की value direct 44, कुछ बच्चे direct 44 निकाल सकते हैं, कुछ लोग यहाँ पर थोड़ा, उसको शायद expand करके solve करें, ऐसे 5 plus 10 N minus 10 is equal to 435, तो 10 N minus 5 is equal to 435, तो 10 N is equal to 440, तो N is equal to 44, तो आप यह method लगाओ, यह method लगाओ, calculation है यार, मतलब same ही आएगा, इसमें क्या doubt रखना है, चलो, next question, क्या question है, अच्छे एक चीज है, आप middle term कैसे पता करते हूं, question अच्छा है, यह पक्की बात है, पहले आप पता करो किसमें terms कितने हैं, अब यह आप कैसे पता करोगे, उसके लिए बीक तरीका है, आपको first term पता है, six, आपको common difference पता है, seven, आपको last term पता है, कितने terms से यह पता है क्या, पता कर लेते हैं, हम nth term को बोल देते हैं, two, one, six, formula होता है, a plus n minus one times of common difference is equal to two, one, six, a कितना है, six, plus n minus one times of common difference कितना है, seven, that is equal to two, one, six, two, one, six, इदर आएगा, तो n minus one times of seven is equal to 210, क्योंकि two, one, six minus six will be two, one, zero, तो n minus one की value आएगी 30, because 30 times of seven is equal to 210, n की value आगी 31, मतलब ये जो 31st term है, एक बात बताओ, 31st term है, तो middle वाला term कौन सा होगा, middle वाला term होगा, 16th term, पुछो सर कैसे, बताता हूँ, अगर तुम्हारे पास odd number of terms होते हैं, sorry, sorry, तुम्हारे पास अगर odd number of terms होते हैं, याद करो, थोड़ा एपी में, sorry, थोड़ा class 9th के statistics में जाओ, आपके पास अगर, n is equal to odd होता है, तो middle term, median कैसे निकालते थे, n प्लस 1 बाइ 2th, term will be the middle term, और median, n यहाँ पर कितना है, sorry, 31, last term 34 तक जा रहा है, तो 31 प्लस 1 डिवाइड बाइ 2, मतलब 16th will be the middle term, simple है, तो निकाल लो यार, A 16, कोई भी निकाल सकता है, A प्लस 15 दी, A पता है, D पता है, 15 पता है, तो किस बात के tension लेते हो, answer करो जल्दी से, अ गंदा question तुम लोग करते हो, यार, how many, 2 digits are divisible by 7, वैसे डारेक निकाल सकता है, इस question को मैं डारेक निकालता हूँ, कैसे, कौन-कौन से 2 digit number 7 से divisible है, पहली बार तो 14 है, फिर 21 है, फिर 28 है, फिर 35 है, फिर 42 है, फिर 49 है, फिर 56 है, फिर 63 है, फिर 60, नहीं ने, फिर तो 70 है, फिर 77 है, फिर 84 है, फिर 91 है, फिर 98 है, count कर लो, count ना करना हो, count कर लो यार, छोड़ो, अच्छा, count ना करना हो, तो पहला निकालो, पहला कौन सा ये निकालो, first two digit number divisible by 7 is 14 last two digit number divisible by 14 is 98 आप इसको first term मान लो common difference तो दुनिया भर को पता है 7 है क्योंकि आप उसी के तो उसी के तो आप table निकाल रहो उसी के तो table निकालो गया common difference पता है first term पता है last term को आप nth term निकाल के मतलब यह सब ना यह सब दिखानेगी यह सब धोंक वाले काम नहीं दिखाते हैं औरे औरे भूंको बहुत आता है बहुत AP आता है डारेट ऐसे निकाल दो सब्सक्राइट में हमने ऐसे निकाल देते हैं आप AP वाला method लगाना इसको आप nth term मानोगे तो ऐसे हो जाएगा nth term is equal to 98 तो a plus n minus 1 times of d is equal to 98 ठीक है तो a कितना आपका 7 sorry 14 है first term आपका 14 है तो n minus 1 times of d is equal to 84 आजाएगा d आपका 7 है अल्रेड आपको पता है cancel करोगे तो यहां पर आ जाएगा कुछ मेरे ख्याल चे 12 हाँ 12 आएगा तो n minus 1 is equal to 12 आएगा तो n की value आएगी 13 चाहर तो आप ऐसे count कर लो चाहर तो ऐसे 7 8 9 10 11 12 13 खुश्श हो जाओ इस बात से खुश भी करो यार क्या फरक परता है बस मज़े करो अच्छा question है प्राइक करते हैं बन जाएगा तो मज़ा आएगा चलो करो अच्छा question जो आपको भी करते हो ना इस बात का ख्याल अब जरूर रखो कि question को पूरा attempt करो जैसे यहां पर बोल रहा है if mth term of ap is 1 upon n मतलब am is equal to 1 upon n मतलब a plus m minus 1 times of b is equal to 1 upon n अगले वाले में बोल रहा है nth term is 1 upon m मतलब a plus n minus 1 times of d is equal to 1 upon m देखो यह वो चीज़े जो हमें question में पता है अब इसके बात की जो calculation है ना वो करने में आपको शर्माना नहीं चाहिए आपको डरना नहीं चाहिए आपको करना चाहिए यहां पर यहां के बाद क्या होता है बच्चे डर जाते हैं इसके आगे करे की ना करे करना चाहिए यहां इसके बाद कई बार रुख जाते हैं लोग बोलते चलो इतना कर देते हैं अब करने की जूरत नहीं हो पाएगा बहुत लोग ऐसा भी करते हैं ऐसा नहीं करना है इसको बनाओगे, तो MA plus NMD minus MD is equals to 1, इसको बनाओगे, तो MA plus NMD minus MD is equals to 1, इसको यहाँ पे रख दो, यहाँ पे रखो कि ध्यान से दिको very important है, आपको बहुत एक must चीज मिलेगी, आप नीचे इसको लिखो, यहाँ पे क्या था, AN था, आप इसको NA लिख दो, कोई दिक्कत नही NA plus NMD minus MD is equal to 1, आप सीधे सब्ट्रैक्ट मार तो, सीधे, सीधे, यहाँ positive, यहाँ negative, 110, खतम, ठीक है, देखो, यहाँ पे क्या हो जागा, ध्यान से दिक्क है, माइनस NMD plus NMD गया, MA minus, यहाँ पे क्या हो जागा, बनेगा, is equal to 0, बनेगा, ध्यान से देखो, MA minus NA, बहुत यहाँ, उपर वाला minus MD था, minus MD और नीचे वाला अब plus ND हो चुका है, बहुत basic से चीज़ें, लेकिन मज़ा आएगा, और यही वो चीज़ें जो आपको answer दिलाती है, अब मेरी बात समझो, यहाँ पे आप देखोगे, बच्चो, तो आप यहाँ पे A common ले सकते हो, तो common ले ल लोगे, तो फिर समझेगा M minus N, और right hand side में तो equals to 0 है, अब आप दोनों में से, मैं इसको यहाँ कर रहा हूँ, further steps, ठीक है, अब आप दोनों में से M minus N common लोगे, तो पता चलेगा A minus D बचेगा, that is equal to 0, तो इसका मतलब यहाँ तो M और N बराबर है, यहाँ तो A equals to D है, मतलब क को निकालने है, M Nth term, तो निकाल दो, A M N will be equal to first term plus M N minus 1 times of E, इसके बाद तो मुझे भी न पता, इसको solve करो, जो करेंगे, दिमाग लगा अपना, और मुझे नहीं पता, पता नहीं है, जो भी है, क्रीक है, त्राइक करो, इसके बाद बन जाएगा, question बहुत simple है, इसका answer मुझे आप comment box में बता हो, यहाँ आप टोल प्रोसेस, और फिर इसको next class में, और further, ऐसा एक और question दे करा हो, तो tell me the answer, I have told you the process, the way, the method, दूसरा method यह भी है, कि आप direct subtraction भी कर सकते हो, अच्छा हम subtraction ही क्यों कर रहे है, because बहुत सारे चीज़े cancel हो रही है, NMD, NMD cancel हो गया, MD, MD cancel हो गया, बागी आप खुछ से try करो, एक बार, और try करो, इसको बहुत अच्छा question है, इसको जल्दी try करना है, by speed के साथ, बिल्कुल वैसा ही question है, but इसका question है, यह वाला question है, यह प्रूफ देट वाला question है, तो इसका तो answer दिया हुआ है, मैं इसका answer आपको comment box में चाहता हूँ, please everybody will be answering this question's answer in the comment box, yes, next question, यह बहुत easy है, इसमे भी करना ह सेम वही काम, if M times the Mth term of AP, कर रहा है, M times, आपने Mth term का किया है, that is equal to N times of the Nth term, सेम वही काम कर रहा हो, कुछ नहीं कर रहा हो, और कुछ नहीं कर रहा हो, इसको open कर दो, M times of A plus M minus 1 times of D, that is equal to N times of A plus N minus 1 times of D, open कर दो, तो MA plus M square D minus MD is equal to NA plus N square D minus ND, कुछ नहीं करना है, अपने अपने वालों को एक साथ ला लो, NA, MA, इधर लाओगे, तो A common लेके आप M minus A बना पाओगे, M square D, N square D, इधर लाओगे आप, तो D common लेके M square minus N square, सुरी, यहाँ पे M minus N होगा, ठीक है, हाँ, यह बना पाओगे आप, आप ND कुधर लाओगे, तो आप minus D common लेके M minus N बना पाओगे, बहुत सिंपल चीज है, यहाँ बचेगा, सिरफ 0, अब कुछ मत करो, यहाँ पे M minus N है, यहाँ पे भी M minus N निकल आएग M plus N लिख पाओगे, इसको आप minus of D times of M minus N लिख पाओगे, that is equal M minus N common लिखा लो, ठीक है, तो यहाँ बचेगा जहाँ से देखो, A plus D times of M plus N minus D times of, यहाँ तो 1 बचेगा, बस, that is equal to 0, यह D अंदर भी common लिया जा सकता है, तो M minus N को बहर रखो, यहाँ देखो, तो A plus, अगर आप D common लोगे, तो M plus N minus 1 बचेगा, और multiplied by D equals to 0, आप कोई बात बताओँ, सुनो तो, यह equals to 0 हो रहा है, इसका मतलब या तो M minus N 0 है, या तो पहला वाला term 0 है, या तो दूसरा वाला term, दूसरा वाला term कौन सा है, A plus M plus N minus 1 times of common difference, या तो यह 0 है, और either the first term is 0, और the second वाला, सिंपल सी बात है, हमें पूछ रहा है कि M plus Nth term क्या है, अगर M plus Nth term निकालना है, तो formula होता है, A plus M plus N minus 1 times of common difference, और अगोर करें, यह तो हमने पहले ही निकाल लिया है, यहीं से निकाल लिया है, यह तो 0 है, तो 0 है तो direct 0 रखेंगे, तो खतम बात हो जाएगी, उसको बोल देंगे कि sir, यह proof हो गया है, आप बोलोगे sir, यह आप इधार सब कुछ क्यों ले के आए, बताता हूँ, क्योंकि यहाँ पे भी MA है, यहाँ पे भी NA है, A common लोगे ना, तो M minus N बन जाएगा, यहाँ पे भी M square D है, यहाँ पे भी N square D है, D common लोगे ना, तो M square minus N square बन जा है, इसलिए मैं आपको यह homework दे कर जाऊंगा, यह दोनों questions आप करें, मुझे बताएं कि आपको मज़ा है कि नहीं, यह पहला वाला और यह दूसरा वाला, और यह तीसरा वाला, यह तो homework है, यह वाला मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ, पर्स तर्म पता है, आपको कितना है, minus 2, अच्छा, common difference निकालना है, तो second term minus 1, direct, क्योंकि AP में तो already है, second term क्या है, minus 4, first term क्या है, minus 2, बहुत important ही, यह चीज़ का ध्यान रखना सबसे जादा important है, इसी से आप common difference निकाल पाते हो, तो common difference will be, minus 4 तो यह minus 4, minus of minus 2 becomes plus 2, answer आएगा, minus 2, common difference आपको मिल गया, first term आपको मिल गया, अब आप 12th क्या, 12th के 13th कभी निकाल सकते हो, ठीक है, चलो, next question homework है, next question homework है, यह दो questions आपके homework है, tell me in the comment box what's your answer, इसका तीन question है मिसे, एक तो वो 1 upon M, 1 upon N वाला question, एक तो यह पीछे वाला word problem, और यह तीसरा question, यह तीन questions के answer, जितने बच ने भी थोड़ा सा भी religiously इस session को देखा है, मुझा answer बताने की हिम्मत करियेगा, thank you so much, this is the end of the session, like, share and subscribe to the channel, that's it, description box में जाओ, term 2 के हर एक description में दिया हुआ है, dp pro code आपने का सकते हो, thank you so much, have a good time, bye bye and take care, lots of love to all the people, दो आपने के खिए समय गशेख़। झाल झाल